सारा, इंजल, अनन, सूती, स्षिस्टी, बेटा मेमोरी वर्स याद है आपके, नीती वचन तीन का पांच, सारा, जी दी, हाँ बेटा सुनाओ, जी दी मुझे नहीं पाता था कि मेमोरी वर्स मिलिया, अच्छ, अच्छ, कोई नी बेटा, अनन, सूती, स्षिस्टी, अनन, स्थूती, स्षिस्टी, इंजल, अरपित, यशिका जी या, दीदी, हमना पिछले संडे हम जुड़े नी थे, बवन गए थे, नी बेटा, पिछले संडे हुआ नीता, उससे पहले दिया था, आपको याद है? नो दीदी, चलो कोई नी, आपकी संडे का याद करके आना सभी बच्चे, ठीक है? मैं स्क्रीन शेयर कर रही हूँ, आप बताना दिख रहा हैं नहीं आपको? दिख रहा है बटा? सारा दिख रहा है? नो दिद्धिया भी लोडिंग हो रहा है, हाँ बाग गया तो वीडियो न कर लो पहले सभी? येशिका जी आनन सूती श्रिस्टी वीडियो न कर लो और स्क्रीन देखकर आप बताना कि क्या जो मैं पुछूंगी ठीक है? तो हमने अब तक क्या पढ़ा? किसके बारे में पढ़ रहे थे? आपको पता है? किसको पता है? जल्दी से माइक उपन करके आंसर दे दो. निशा अवाज नहीं आरी है? झी जी दी? शीन आवाज भी आ रहे हैं? झाओ तो आप dice at home, जा भी तो रहे हैं? किसको भी आई ए है? कि दो मिनिट हाँ हाँ अभी तो आ रही है कि यह जा वीडियों कर लो सभी बच्चे और जो मैं पूछू आप बताना उन करके तो हम किसके बारे में पढ़ रहे थे किसी को पता है अनन्सूती श्रस्टी बच्चे आप लोगो क्या हो गया कि बहुत अच्छा मुझे दूमने निशा स्क्रीन शेर आफ करना जड़ा तीना दी श्क्रीन शेर ओफ कर तो आप मुझे सारे हां सब आपको क्या हो गया बहुत जादा पताओ माइक ओन करो अब ना अरे अब तो मैंने बहुत जादा मैंने कर लिया संडे स्कूल 31 तक मैंने पार्टिसिपेट कर दिया दीदी ने जो बोला मैंने वैसे किया अब तो मैंने इकर सकता बस मैं बैठ जाओंगा यहां पे आके संडे स्कूल में और कोई भी टीचर बोलती रहे बस मुझे उससे कोई फारक नी पड़ता है हाँ ऐसा है क्या थक गए हो क्या आज खाना ने नाच सा किस किस ने किया है थांसरे इस तरेगर जस्टेस ने ब्रिक्फस्स किया है हाँ एंचल ने थो किया है एंजल कर लेकर मुझे आप दिखने रहा और ऊपर oh okay good और किस ने किया है चालो यहिशिका जी आनंगिका तो क्यों आवाद क्यूं निकल रही है गले पाइक तुरंक पिलिए कुछ पूछ कर एक चलो आप कुछ भी पूछेंगे। अप लोग तुरंग अमाइक नविट पर तुरंट जवाब देना है और जवाब देने के बाद तुरंट अन्युट कर देना चलो टीना डीडी शेर करेंगे स्क्रीन अच्छा तो इतने दीदी स्क्रीन शेयर कर रही है आप बताओ इस्राइली जो लोग थे वो किसके अंडर रहते थे फिरोन जो था वो कहां का राजा था जो इस्राइली लोग थे वो किस देश में रह रहे थे और फिरोन कहां का राजा था नहीं आ रहा है आद जब उन पर महामारी आई थी दस विपत्ति आई थी हाँ बेटा बुलो यशिका जी आपके अवाज ने आई फिर से बोलना देदे मेस्र तो उन पर कितनी विपत्ति आई थी जित कितना पढ़ लिया आपने नो विपत्तियों के बारे में पढ़ाया आपने आप स्क्रीन पर देख पर बताना फर्स्ट वाली कौन सी थी दी नेक्स्ट जब मिस्र का राजा फ्रोन इस्राइलियों को जाने नहीं दे रहा था तो परमेश्वर ने कहा था कि मैं फ्रोन के मन को और कठोर कर दूंगा और चमतकार दिखाऊंगा तो पहली जो महमारी आई थी इस्राइलियों पर वो कौन सी महमारी आई थी दीदी, हाँ बिटा सारा भूलो, दीदी आप जवाज पूरी ठीक से नहीं आ रही है, अभी आ रही है, नहीं दीदी अभी आ रही है, बिटा, हाँ दीदी आप आ रही है, हाँ, तो आप स्क्रीन पर देखके बताईए, फर्स्ट सबसे पहली हमारी कौन सी आई थी? अब आज ने आरी मेरी सारा, दीदी आप आगई, इस पर दो फोन मीना पगड़ा जार वार वार भार ठैग रही है, अभी आपका स्क्रीन शेयर नहीं दिख रहा, अच्छा, इतने इदी स्क्रीन शेयर करें, छोटी सी प्रात्ना करेंगे, परमेश्व पिताब के पवित्र सुंदर चर्णों में आती हूं, प्रभुजी धन्यवाद देती हूं, हर एक बात के लिए, आपी प्रभुजी अप ने स्वर्गय बुद्धी दे, इश्व मसी के नाम से मांगती हूं, आमीन, अच्छा, सारा आप बताओ, ये फर्स्ट वाली महमारी कौन सी थी, जल्दी जल्दी से बता दो, माई को उपन करके अब, सबसे पहली जो आई थी वो थी लहू की है ना, और ये जो सेकेंड नमबर पर आपको दिख रहा है, ये कौन सी महमारी आई थी, मैंड को की महमारी आपने पढ़ा है पहले संटे स्कूल में, और जो थर्ड नमबर पर है, जहां थ्री लिखा हुआ है, वो तीसरे नमबर की आई थी कुठकियों की महामारी किस पर आ रही थी कौन पढ़ रहेते बिमार महामारी का मतलब क्या है देदी मेस्दी पर हां और महामारी किसे कहते हैं भृती भयंकर बिमारी dangerous जैसे कोरो न था न और जिसका इलाज भी बहुत कुछकिल से होता है बहुत लोग मरते हैं तो उसको हम हमारी कहते हैं जो पूरे देश में फैल जाती हैं लेकिन क्या इसराइलियों पर हमारी आरी थी कि नहीं हां और दी नेक्स्ट फॉर्थ नंबर की कौनसी थी किसी को पता है फॉर्थ नंबर की कौन सी थी? दीदी मक्यों की हाँ, डांसों की महामारी और फिफ्ट नंबर पे? स्क्रीन पर देखते बता दो जल्दी से पांचवे नंबर पे क्या दिख रहा है आपको? ये गाए सी दिख रही है तो घरेलू पश्यों की जो ये जो आपको हाथ पे दिख रहे है याद है किसी को? शिक्स नंबर पे? देदे कीडों की फफोलों की महामारी हाँ और सेवन्थ नंबर पे दी नेक्स्ट सेवन्थ नंबर पे? बारिश से बारिश होती तो कुछ और भी गीरते हैं और मैं गीरती है और एट नंबर पे? जहां पे एट लिखा है महां से देख के बता दो जल्दी से दिदि प्रैंडक टिद्डी होगी बेटा और नाइंथ नंबर पे? नाइंथ नंबर पे क्या दिख रहा है आपको? यह जह था अंधेरा किसी को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था और टैंथ नंबर पर आज हम देखेंगे जो दसवे नंबर पर उन पर कौन सी महमारी आने वाली थी परमेश्वर तो हमसे प्रेम करते हैं वो तो हमें बिमारियों से ठीक करते हैं पर यहां पर परमेश्वर ही महमारी ला रहे हैं क्यों ऐसा हो रहता इंजल आप बताओ बेटा इस तो कुछ पता ही नहीं आप रहती है राम से उन लेगा वस इंजल और वो सच्चे परमेश्वर को नहीं मानते थे उन्होंने सच्चे परमेश्वर को छोड़ दिया था और वो अपनी मर्जी से चलते थे परमेश्वर के अग्याओ को नहीं मानते थे तो आज हम निर्गमन 11 से पढ़ेंगे कि परमेश्वर उनको चेतावनी दे रहा है मिसरी को फिरोन को कि उन पर पहलोटों की महमारी आने वादी है परमेश्वर मुसा से बोलते हैं परमेश्वर किसके द्वारा मिसरीों को चेतावनी देते था फिरोन को चेतावनी मूसा हाँ और उसके साथ कौन थे हारून हाँ तो परमेश्वर मूसा से बोलते हैं कि एक और विपत्ती एक और महमारी मैं फिरोन और मिस्र देश पर डालता हूं परमेश्वर मूसा से क्या बोलते हैं कि एक और विपत्ती और महमारी मैं मिस्र देश पर डालूंगा और ये आखरी होगी इसके बाद तुमको जो फिरोन है वो जरूर जाने देगा महां से खुशी खुशी यह आपको दिख रहाएने स्क्रीन पर कि पहले वो कैसे रहते थे दुखी परेशान अभी वो क्या थे वो फिरोन के उसमें थे अंडर थे फिरोन की बात माननी पड़ती थी बहुत महनत कराता था उनको खाने के लिए भी नहीं देता था तो अब यहां पर अब क्या होगा परमेश्वर उनको महां से निकाल लेंगे देख़ो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है सब खुशी खुशी जा रहे तो अभी हुआ नहीं उनके साथ ऐसा होगा परमेश्वर ने उससे पहले यह हमने देखा था कि इस्राइलियों की हालत क्या थी देखो आपको इस्क्रीन पर दिख रहा है न कैसे फिरोन उन पर अत्याचार करता था उनको मारता था काम भी करा रहा है इस्क्रीन पर देखे आप ध्यान से काम भी करा रहा है उनसे उनको ख लोगों से पुरूस जो है वह उन पर दयालु किया मिसरिगों को अपनी पढ़ पह्चा पर दयालु किया अच्छा एक बात ने आप उन्ग्रा मस्रों कर रहो है मिसरियों करें है क्यों कि यो दयालू किया, उनके मनों में डाला, कि ये जो हैं इस्राइलियों की हेल्प करें, जो मिस्र के लोग हैं, सोना चांदी दे कर, तो क्या परमेश्वर पहले नहीं कर सकते थे, पहले भी दयालू कर सकते थे, पहले भी वो निकाल सकते थे, आपके मन में ये कुशन नहीं आया, कि पहले परमेश्वर ने ऐसा क्यों नहीं किया वो तो ऐसे भी निकाल सकते थे क्यों परमेश्वर ऐसा कर रहे थे क्यों बाबार कठोर कर रहे थे उसके मन को फिर उनके मन को कोई बताएगा कि वह इस्राइली लोग जानने की वह कितने महान परमेश्वर हैं और परमेश्वर चाहते थे कि वह अपने विश्वास वह परमेश्वर पर विश्वास में बढ़े दी नेक्स्ट और वो ये भी दिखाना चाहते थे कि जो परमेश्वर की अग्याओं को नहीं मानते, सच्चे परमेश्वर की बातों को नहीं मानते, उनके साथ उनके जीवन में अंधेरा ही अंधेरा रहता है, फिर मूसा जो था मिस्र देश में फ्रोन के करम परमेश्वर ने, मूसा पहले क इसा था जब परमेश्वर ने उसे अपने लिए चुना था तो वो किस तरह का इंसान था वो क्या बोल रहा था जब परमेश्वर ने उसको जाड़ी में दर्शन दिया था कि मैंने तुम्हें चुनाए तब मुझसा क्या बोल रहा था कि परमेश्वर मैं तो मैं तो बोलना भी नहीं जानता और मैं तो इतना बड़ा भी नहीं हूं मैं कैसे बोलूंगा इतने सारे लोगों के सामने मैं कैसे छुड़ाऊंगा यह बोल रहा था ना वो डर रहा था लेकिन परमेश्वर ने उसे अपनी सामर्थ थी परमेश्वर न पर विश्वास रखते हैं परमेश्व पर ट्रस्ट करते हैं परमेश्व उर्म के जीवन में ऐसी महान काम करते हैं जैसे परमेश्वन ने मूसा के द्वारा किया मूसा के जीवन में भी और मूसा के द्वारा वो इस्राइलियों को छुडाने वाले ते और भी महान चमतकार कि दी नेक्स्ट तो हम क्या देखते हैं से कि अगर हम दुखी हैं परेशान हैं तो और दरे हुए हैं कि हम मुझसे तो कुछ नहीं हो सकता और मेर से मेरी पढ़ाई समझ में नहीं आती मैं बहुत परेशान हूं यह आपको दिख रहा है ना इधर लेफ्ट हैंड साइड में कि य कैसे परमेश्वर के वचन के बारे में बताऊंगा मैं तो चोटा सा बच्चा हूं और मैं कैसे परमेश्वर का वचन बाटूंगा मेरे अंदर इतनी पावर भी नहीं है तो फिर आपको दूसरी तरफ दिख रहा है कि प्रात्ना से सामर्थ मिलती है तो जब भी आपके मन मे यह दुखाए परेशानी आई या आपको स्ट्रेस हो दुखी हो परेशान हो डर डर आई तो आपको परमेश्वर से प्रातना करनी है फिर परमेश्वर मुसा से बोलते हैं मुसा जाकर फिर फिरोन से बोल रहा है कि फिर मुसा कहता है कि फिरोन से बोल रहा है वो जाकर कि परमेश्वर ने मुझसे कहा है कि आधी रात को मैं मिस्र देश के बीच में से होकर जाऊंगा आधी रात को देखो है यहां पर दिख रहा है ना आधी रात को अंधेरा है बिल्कुल दी नेक्स्ट और आधी रात को क्या करते हो आप? अदिरात को क्या करते हो आप? अदिरात को आप? हाँ, और किस तरह से सोते हो? रुको रुको, हो सकता है कि कुछ लोग मुबाइल देखते होंगे, मुबाइल तो नहीं देखते हो आप लो YouTube तो नहीं कुल की बैठ जाते हो रात को बोलो yes or no? येस तो नो भी नहीं निकल रहा, बताओ, नो अच्छा, ठीक है, ओके, अच्छी बात, तो आधी रात को परमेश्व क्या बोलते हैं, कि जब सब सो रहे होंगे, किसी को पता भी नहीं होगा, कि अचानक मैं आउंगा, मतलब इस तरह से, परमेश्व बोलते हैं, आपर, मुसा के द्वारा बोल रहे हैं, कि आधी रात के मिस्र के लोगों के, जो मिस्र में सिंघासन पर विराज, कौन था मिस्र के सिंघासन पर, मिस्र का राजा कौन था, फिरोन, हाँ, कि जो मिस्र में सिंघासन पर विराज है, फिरोन, उसके, उससे लेकर, जो छोटे से छोटा चाहें, वो दास हो, दासी हो, गरीब हो, अमीर ह मिस्र के लोगों के सब पहलोटे मर जाएंगा पहलोटे का मतलब क्या पहलोटे का मतलब होता है जो जिसके जो सबसे बड़ा बेटा होता है जो घर का जिसके पास घर की सारी जिम्मेदारिया होती है और सब भी मतलब देखो हापे स्क्रीन पर दिख रहा है क्या होगा जब सब के पहलोटे मर जाएंगे यहां पर आपको स्क्राइब पर दिख रहा है ना नीचे भी कि चाहे वो गरीब हो अमीर हो सब के पहलोटे मर जाएंगे और उसके बार दी नेक्स्ट और सिर्फ इतना ही नहीं जो पशूव तक के पहलोटे हैं यानि कि लोगों के साथ तो यह होगा ही होगा जानवरों के साथ भी ऐसा होगा कि पस्वों तक के सब पहलों थे भी मर जाएंगे तो जब जब ऐसा होगा कि जो उनके बेटा है वो ही मर जाएगा तो क्या होगा फिर दी उसके बाद क्या होगा जो सारा मिस्र देश है उसमें बहुत सब रोएंगे अपने बच्चों के लिए क्योंकि बच्चों से ही सबसे ज्यादा प्यार करते हैं एक बर को पैसा सब चला जाए पर बच्चों से सबसे ज्यादा प्यार करते हैं ना मम्मी पापा तो जब उनके सा एसा होगा उनके बच्चे ही चले जाएंगे तो फिर क्या होगा सब रोएंगे देखाओ आपको स्क्रीन पर दिख रहा है कि कैसे सब रोरे होंगे उस समय पर है ना रोने वाले थे अभी परमेशर बोल रहे हैं, तो the next, तो ये सब क्यों हो रहा था उनके साथ, इतना बुरा क्यों होने वाला था उनके साथ, बताओ बिटा क्यों होने वाला था उनके साथ इतना बुरा, किती बार से बताया ना दीप्ती दीदी ने भी बताया क्यों ऐसा हो रहा था दीप्ती दीदी दूबर लेसंस लिए पिशले पर दीदी क्यों कि वे परमेश्वर के आग्या नहीं मानते थे हाँ और जब हमारे जीवन में परमेश्वर नहीं होता चाहिए हमारे पास कितने भी पैसे हों कितने भी ज्यान हो या कुछ भी हमारे पास अगर हमारे पास परमेश्वर नहीं है तो हमारा जीवन एकदम बिकार है अच्छा अब आप बताईए आप किसकी तरह बनना चाहते हो खुश रहना चाहते हो, यह जो दिख रहा है आपको, पिंकी दिख रही है, इसकी तरह खुश परमेश्वर के आनन से भरे हुए, या चिंटु की तरह ऐसे रोना चाहते हो अपनी लाइफ में, दुखी, परेशान, किसकी तरह बनना चाहते हो आप, पिंकी की तरह, पिंकी की परमेश्वर सिर्फ प्रात्न करके वच्चन पढ़के परमेश्वर की बात मान के एक दूसरे से लड़ाई जगडानी करना प्यार के साथ रहना इस तरह से हमारे जीवन में क्या होगी खुशी ही खुशी होगी अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो जैसे मिस्र के लोग रो रहे थ तो फिर हमारे जीवन में भी ऐसा होगा इसलिए हमें परमेश्वर के पीछे चलना है ताकि हम पिंकी की तरह खुश रह सके चाहे हमारे उपर कोई भी परेशानी आए हम फिर भी परमेश्वर के आनन से भरे रहे दी नेक्स्ट और परमेश्वर एक और बात बोलते हैं कि ऐ तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ होगा इतना दूख इतनी विपत्ति लोगों पर आएगी मिस्रियों पर इस्राइलियों पर नहीं इस्राइलियों के लिए परमेश्वर ने क्या प्रोमिस किया कि मैं उनको बचा लूँगा और या कोई मनुष्य भी उनको नहीं रोक पाएगा और कोई मनुष्य तो क्या, कोई आदमी तो क्या, या ओरत तो क्या, कोई पसू तक भी, आनि कि ऐसा होगा, जिसे आप सड़क पे जाते हो, अंधेरे में जा रहे हो, या आप सड़क पे जा रहे हो, तो आप पर कुत्ते भोगने लगते हैं, है ना, डर लगता है आपको कुत् करते हैं कि यह और इसुंको नहीं रोक पाएगा करते हैं जो लोग पहर मैस्षवा कपीछ चलते हैं पर में उनकीyty करते हैं दिक्ष करते हैं सब neutr प्रेम से भरते हैं आनन से भरते हैं तो फिर देखो यहां पर स्क्रीन पर दिख रहा है ना ये फ्रोन सिंगहासन पर बैठा हुआ है मुसा बाते कर रहा है मुसा से बोलते हैं कि ऐसा होगा अगर कर रही है निशा दुबारा से बोलना आवास कट गई अच्छा देखो पर दिख रहा है नहीं सिंघासन पर कौन बैठा हुआ है राजा के सिंघासन पर कौन बैठा हुआ है राजा के सिंघासन पर कौन बैठा हुआ है और यह बाते कौन कर रहा है से हाथ में लाठी लिए हुए मुसा हां और उसके पीछे एक और खड़ाई कोन है तो क्या बोल रह ऑी ऑलों की महाહ summary8ड्व की महाț Navy Iubth सबसे डेंजरस महा मारी आने वाली है और क्या इसमें तुम इतना रोगे कि आज इतना बुरा हो तुम्हेज़ा साथ कैसा कभी भी नहीं हुआ होगा और फिर जो है मुसा गुष्से में होकर मह siinä से चला जाता है और फिर परमेशवर परमेशवर क्या बोलते हैं मुससे competitive next परमेशवर ने मुससे बोला की फिरून तुम्हारी नहीं सुनेगा क्योंकि मैं उसके मन को और कठोर कर दूँगा क्योंकि अभी परमेशवर को और भी चमतकार दिखलाने थे ताकि इस्राइलियों का विश्वास बढ़े और लोग देख सके कि जो परमेश्वर के अग्याओ को नहीं मानते हैं उनके परमेश्वर उनके साथ परमेश्वर क्या करते हैं तो इसलिए हमें हमेशा परमेश्वर के अग्याओ को मनना है और पर डरता था वो क्या था और आज परमेश्वर ने उसे क्या बना दिया उसी तरह जब हम परमेश्वर की बातों को मानते हैं परमेश्वर के पीछे चलते हैं तो परमेश्वर हमारे जीवन में भी ऐसे महान काम करते हैं दी नेक्स्ट तो पहले मेमोरी वर्स करके उसके बाद तीन कोश्यन है वो पुछूंगी आपसे वीडियो ओन कर लो सभी एक अच्छा चलो सभी बच्छे वीडियो ओन करेंगे तो प्यारे चाहरे आपके यशिक जिया चलो वीडियो ओन करो पाओ मुझे तो सतूती की क्या बहुत अच्छी लग रही है फर वाली गर आपको समझना है फिर से रिपीड करेंगे ठीक है यहोवा तुम्हे सहारा दिया करेगा और तेरे पाओं को फंदे में फसने ना देगा ठीक है यहोवा बोलिए बिटा माईक ओपन करके बोलो तुम्हें सहारा दिया करेगा और तेरे पाउं को पहनी ज़गे करेगा फंदे में फसने ना देगा नीती वचन तीन का 26 यहोवा तुम्हें सहारा दिया करेगा और तेरे पाउं को फंदे में फसने ना देगा नीती वचन तीन का 26 एक और बार लास्ट बार यहोवा तुम्हें सहारा दिया करेगा और तेरे पाउं को फंदे में फसने ना देगा नीती वचन तीन का 26 अब कोशन्स की बारी है अब कोशन्स पूछूंगी सिंपल से हैं माइक ओपन रखना आपने बता ना जल जल दी नेक्स्ट कौन सी महमारी मिस्रियों पर आने वाली है कोरोना या पहलोटों की महमारी पहलोटों की महमारी नेक्स्ट परमेश्वर ने मिस्रियों से क्या मांगने की आग्या दी नेक्स्ट क्या मांगने के अग्यादी खाना या सोना चांदी आज क्या सीखा फर्स्ट नंबर पर है परमेश्वर ही सच्ची खुसे ग्रीन कलर है आप कलर से बताना कौन से वाला कलर है ठीक है ब्लू कलर है परमेश्वर के बिना हमारा जीवन बेकार है और रेड है परमेश्वर अपने बच्चों की रक्षा करते हैं और पिंक है ये सभी क्या सीखा आपने आज देदी थी अच्छा वानो टू नहीं होगा क्या देदी फोर वेरी गुड राइका लेकिन सारा का जवाब ठीक है सब भी है ना टू भी है मतलब परमेश्वर हमारी सची कुशी है जब हम उधार को पा जाते हैं प्रभू को अपने दिल में बुला लेते हैं तो वो हमारी सची कुशी बन जाता है तेक्स्ट वीबस यही है अच्छ यही है ठीक है ठीक है ठीक है टीना आप या प्रातना करोगे और कोई अनौंसमेंट यह कुछ और आप बताना जा रहे हो तो आप बताना मेरी इफ-फ्फिप जाए इना